मतलब manish kashyap गांधी जी को अपमानित किए थे, उनकी, उनके ऊपर क्या किए थे, थोड़ा एक एग्जाम्पल दीजिए, थोड़ा समझाइए।
मतलब उन्होंने उनका वीडियो वायरल हुआ था, वीडियो वीडियो बना के खुद अपने हाथ में मोबाइल लेके कि हम लोग गांधी के मौत पे जश्न मनाने वाले लोग हैं।
manish kashyap अब तो निकल गए, उनके ऊपर से nsa भी हट गया है, बहुत सारे, अ, केस में उनको।
nsa, nsa हट गया है, मतलब क्या? nsa कितना दिन के लिए लगता है? वो कानून ही है कि जब मैक्सिमम तीन महीना, छः महीना, नौ महीना, बारह महीना, बारह महीना से ज़्यादा किसी पे नहीं। तो, तो कोर्ट में दलील दिया होगा इनका वकील कि भाई अब, अब कोई उनसे दिक्कत नहीं है। nsa इसलिए लगाया जाता है कि आपसे खतरा है देश को। आप कहीं इनसे सुनिए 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 सुनिए,
तो क्या लगता है ना, ना सुनिए सुनिए, nsa जो लगा था वो सही था, आप कह रहे हैं ना कि nsa उसके ऊपर लगता है जिसको देश को खतरा होता है, तो manish kashyap से देश को खतरा था।
हाँ उस समय उ, ऐसा उस समय सुप्रीम कोर्ट को भी लगा था, नहीं हटाया, हटाने से मना कर दिया।
नमस्कार, मेरा नाम साहेब गुप्ता है और आप Live Expose देख रहे हैं। मोतिहारी के मतलब हर मुद्दों पे अपनी बात रखने के लिए और यहाँ के नगर निगम से चुनाव भी लड़ चुके हैं Ranjit Giri हैं, जो कि कुछ दिन पहले जब manish kashyap को, manish kashyap के ऊपर nsa लगा था, बहुत सारी धाराओं में केस दर्ज था, जेल में बंद थे manish kashyap, तब सबसे ज़्यादा विरोध करने वाले व्यक्ति यही थे, सबसे ज़्यादा उनके खिलाफ में वीडियो बनाने वाले व्यक्ति यही Ranjit Giri थे। आज manish kashyap पूरे नौ महीने के बाद जेल से निक-, निकल चुके हैं, क्या कहिएगा?
स्वागत है, जेल से निकले हैं, बेल हुआ है, बेल सबका राइट है और आए हैं तो कुछ सीखे होंगे।
तो क्या चीज़ आप देख करके हरदम उनके ऊपर आप वीडियो बनाते रहते थे, क्या चीज़ आपको ऐसा क्या देख लिए, क्या आपको लग गया कि उनके खिलाफ में वीडियो बनाने लगे?
वीडियो बनाने नहीं जिससे आप पूछे तो भाई हमको जो सच्चाई लगता है, हम किसी के पक्ष या विरोध क्यों करेंगे? हमको जो सच्चाई लगता है, सत्य बोलते हैं। तो अब सत्य बोलना अगर उनके विरोध में जाता है, बताइए, जो असली राम भक्त गांधी जी, जो मरते वक्त भी राम का नाम लिए, हे राम बोले, और उनको उनके मौत पे कोई जश्न मनाएगा तो ऐसे व्यक्ति को हम कैसे सही कह सकते हैं? तो कहेंगे ना कि भाई वो उसको बोलने नहीं आता है, उसके बाद झूठ बोलता है, न्यूज़ चलाता है, झूठ जो भी है, तो हम बोले।
मतलब manish kashyap गांधी जी को अपमानित किए थे, उनकी, उनके ऊपर क्या किए थे, थोड़ा एक एग्जाम्पल दीजिए, थोड़ा समझाइए।
मतलब उन्होंने उनका वीडियो वायरल हुआ था, वीडियो वीडियो बना के खुद अपने हाथ में मोबाइल लेके कि हम लोग गांधी के मौत पे जश्न मनाने वाले लोग हैं।
तो इसलिए इस बात को लेकर के आप उनका विरोध करते हैं।
निश्चित और बहुत सारा मान लीजिए मजदूर का जो बात आया, विरोध नहीं करते हैं भाई, आप पूछे उनका तारीफ करते हैं तो हम बोले कि ठीक है भाई, मीडिया रिपोर्टिंग करते हैं, कुछ मुद्दा को भी उठाते हैं, लेकिन आप कहिएगा कि नहीं वो, वो सन ऑफ बिहार है तो सन ऑफ बिहार ऐसा नहीं होता है, हम नहीं मानेंगे।
कैसा होता है फिर, कैसा होता है फिर?
सन ऑफ बिहार जिस पे nsa लग चुका है नौ महीना, वो सन ऑफ बिहार होगा। जो महात्मा गांधी को गाली देने वाला सन ऑफ बिहार होगा। सन ऑफ बिहार होता है मोतिहारी के सुशील कुमार, उनको कहिए अपनी विद्वता की प्रतिष्ठा लेके प्रथम केबीसी जीते थे, उनको सन ऑफ बिहार कहिए। बेचारा कितना अपना जीवन व्यतीत करता है, कितना साल
क्या manish kashyap लोगों की आवाज़ उठाते हैं, गलत चीज़ों को दिखाते हैं तो सन ऑफ बिहार नहीं हुए?
नहीं नहीं, आप सन ऑफ बिहार हुए, आप कुछ भी लिख लीजिए, लेकिन सन ऑफ बिहार का यही परिचय जाएगा पूरा देश में कि आ, मतलब तमिलनाडु में मजदूरों को लड़ाने के फे, फेक वीडियो बनाता है जिसके तहत एन से लग गया। मतलब यहाँ लोगों की कमी नहीं है जो किसी को उठा के हम सन ऑफ बिहार कर देंगे, कह देंगे। आप बताइए ना, पूर्वी चंपारण जिला या पूरे बिहार में कितने लोगों को न्याय दिलाया होगा उन्होंने। मान लीजिए
क्या आप ही के, आप ही के साथ तो धरना पे बैठे हुए थे?
धरना पे तो वहीं तो आके फर्जीवाड़ा करके न्यूज, फर्जी न्यूज चला दिए कि कई दिनों तक लगातार धरना पे बैठे हुए थे। आए एक दिन दो घंटा के लिए रिपोर्टिंग करने वाले आए बैठ गए, एक दिन के लिए एक घंटा।
क्या एक दिन का दो तीन दिन आए हुए थे?
तो सुनिए सुनिए, एक दिन एक घंटा आए, एक दिन दो घंटा, तीन घंटा अबे के दो दिन मिला के आप दो तीन दिन का लगातार कई दिनों तक उसमें भी चंपारण के लोगों को जलील किया उन्होंने, इसलिए मैं उनको डांटा था।
क्या जलील किया, क्या जलील?
उन्होंने न्यूज चलाया कि यहाँ के लोग हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे, जब कोई नहीं आए तो हम आए, manish kashyap आए और न्याय दिलाए उस परिवार को, जबकि डे वन से मैं रक्सौल से लेके धरना हम ही ऑर्गेनाइज कर रहे थे, संचालन मैं ही कर रहा था पाँच दिन पहले से, वो आए खुद पाँच दिन बाद। तो बात ये सब है, तो सच्चाई बोल देते हैं। अब आपको लगता है कि विरोध कर रहे हैं, इसमें एक शब्द जी मैं जो बोला हूँ, एक शब्द भी गलत हो तो आप कहिए जी नहीं गलत है।
अच्छा, बिहार की इतनी जनता उनका सपोर्ट कर रही है, इनका साथ दे रही है, जब जेल से निकल रहे थे इतनी सारी भीड़, भीड़ इकट्ठा हो गई।
कितना बिहार में, बिहार में कितना लोग हैं? दस करोड़ ग्यारह करोड़ है ना, उसमें मान लीजिए सौ लोग बरी, बरिया, बड़ी, बरियारपुर चला गया, पाँच सौ लोग जेल के गेट पे चला गया, इतना ही लोग है बिहार में।
अच्छा, जब आप धरना कर रहे थे मोतिहारी में ही तो आपके और जो भी स्थानीय लोग थे वहाँ पे कोई लोग इकट्ठा नहीं हो रहा था, लेकिन manish kashyap के आ जाने से, manish kashyap के आ जाने से बहुत सारा इकट्ठा हो गया।
नहीं नहीं नहीं, नहीं, सुनिए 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 सुनिए, कहाँ कहाँ भीड़ है? आप लोग मीडिया बढ़ा, बात समझे ना, वो भी बड़ा मीडिया manish kashyap के आने से पहले आज तक मीडिया रिपोर्टिंग किया था हम लोग के धरना का, बात समझे ना, पेपर पे बड़ा बड़ा छप रहा था जो प्रभावशाली से हम लोग कर रहे थे। आप लोग जैसे पत्रकार लोग आ गया और कुछ वहाँ चिल्लाने लगिएगा तो देखे दस आदमी देखने लगा ना यहाँ पे, तो वही है, अब दस मीडिया आ गया तो भीड़ लगी जाता है।
मतलब मीडिया के आ जाने से वहाँ भीड़ लगा,
हाँ, मतलब लोग देखने लगा कि क्या हो रहा है। दूसरे दे, दे धरना में भीड़ नहीं बढ़ा था, वो आके मतलब वो समझे कि उसका ए, मतलब जो था मेन मोटो से वो बहका दिए थे और झूठ का था।
मतलब उस धरना में
मान लीजिए रिपोर्टिंग करने आया, पत्रकार थे तो उनका काम क्या था रिपोर्टिंग करना है कि धरना पे बैठना। धरना पे तो हम बैठ रहे थे, सवाल हमसे करते कि रंजीत जी आप धरना पे बैठे हैं, अन्याय हुआ है, क्या कहना चाहते हैं।
अरे बिहार के बहुत बड़े चेहरे हैं, चेहरा है उनका, बहुत बड़े चैनल के।
कथी का, कथी का कथी का, कथी का चेहरा है? मनी मेराज के जाइए ना, कितना बड़ा घर बना लिया है अभी, उसके इतना बड़ा बीस पच्चीस करोड़ का घर बना लिया है वो, वो उसका वीडियो देखिएगा ना, उसका बहुत पैसा कमाया है, youtuber है, सब हर बच्चा जानता है। उसका वीडियो देखिए तो खाली गालियाँ देता है। कैरी मिनाटी जिसका नाम सुने हैं, सबसे बड़ा शायद youtuber है, आप ही लोग के एज का है।
उसका वीडियो अपने परिवार के साथ बैठ के नहीं दे सकते हैं।
तो आप कहना क्या चाहते हैं?
अरे भाई सब्सक्राइबर हो गया तो क्या हर आदमी का फॉलोअर है। यहाँ पे कहने का मतलब है कि हर तरह के लोगों का फॉलोअर है।
अच्छा Manish Kashyap अब
तो वो, वो सन ऑफ बिहार नहीं हो, सन ऑफ बिहार होने के लिए जी जहाँ राजेंद्र प्रसाद जैसे विद्वान व्यक्ति हुआ हो, जहाँ जयप्रकाश नारायण जैसे हो लोग हुआ हो, वहाँ पे ऐसे लोग को आप वर्तमान में सुशील जी हमारे मोतिहारी के हैं, उस सबसे विद्वत्ता की प्रकाष्ठा पूरा मतलब पहली बार केबीसी में अपने विद्वत्ता से जीते थे। केबीसी में क्या होता है, सवाल किया जाता है, जवाब देना होता है। उससे बड़ा सन ब्रांड कौन है मोतिहारी के लिए, बिहार के लिए? तो हम उनको सन ऑफ बिहार ना कहेंगे।
वो तो आपकी पर्सनल चॉइस हो गई किसको,
तो पर्सनल चॉइस हो जाएगी तो कुछ भी आप ले लीजिए, तो आप काहे कहिएगा सन ऑफ बिहार को आप अथी कहिएगा, वो सन ऑफ बिहार कैसे हो गया, सर्टिफिकेट मिला है।
तो भी तो खुद से नाम रखे, कोई रखा थोड़ी है।
हाँ तो वो खुद रखा है। अब कोई सन ऑफ किसान लिख लेता है, और कोई सन ऑफ बिहार लिख लिया, आप भी लिख लीजिए son of Champaran Motihari, son of India लिख लीजिए, राइट है।
अच्छा Manish Kashyap अब तो निकल गए, उनके ऊपर से nsa भी हट गया है, बहुत सारे आ, केस में उनको,
एन से एन से हट गया है मतलब क्या, nsa कितना दिन के लिए लगता है? वो कानून ही है कि जब मैक्सिमम तीन महीना, छः महीना, नौ महीना, बारह महीना, बारह महीना से ज़्यादा किसी पे नहीं। तो, तो कोर्ट में दलील दिया होगा इनका वकील कि भाई अब, अब कोई उनसे दिक्कत नहीं है, nsa इसलिए लगाया जाता है कि आपसे खतरा है देश को। आप कहीं सुनिए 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 सुनिए,
तो क्या लगता है ना, ना सुनिए सुनिए nsa जो लगा था वो सही था, आप कह रहे हैं ना कि nsa उसके ऊपर लगता है जिसको देश को खतरा होता है, तो Manish Kashyap से देश को खतरा था?
हाँ उस समय उ, ऐसा उस समय सुप्रीम कोर्ट को भी लगा था, नहीं हटाया, हटाने से मना कर दिया। अब नौ महीना बीता, लगा कि जे नहीं अब इससे कोई खतरा नहीं है तो हटा, हटा दिया nsa। nsa वो कानूने वही है, बात समझे ना। तो एन जानिए, nsa कानून को भी जानिए पत्रकार साहब।
हाँ नहीं नहीं हम जानते हैं आप Manish Kashyap निकल गए हैं, आप खुश हैं कि नहीं खुश हैं आप?
भाई खुश है, अच्छा पत्रकारिता करे, नौ महीना दस महीना जेल में रहे हैं तो मुझे लगता है कि कुछ पढ़ाई लिखाई किए होंगे। जेल में तो टीवी वो भी देखने को मिलता नहीं था, मोबाइल वोबाइल मिलता नहीं है, तो थोड़ा बढ़िया छवि बना के पत्रकारिता करें। मान लीजिए उस, उनका करोड़ों फॉलोअर है, तो अब झूठ ना परोसे, सच बता के अब उसको सही करे, मतलब सही कर।
मतलब Manish Kashyap झूठ परोसते हैं,
सुनिए, हाँ परोसते हैं भाई। मोतिहारी में मैं देख रही हूँ उनका, मैं, मैं खुद बता रहा हूँ आपको, बताया ना, और तभी से तो उनका झूठे बता रहा था कि क्या झूठ बोले थे कि मोतिहारी के लोग को जलील करते हुए क्रेडिट लेने के लिए कि मैंने उसको रिहाई कराया, ये क्रेडिट ले लेके मोतिहारी के, सुनिए सुनिए, हाँ दूसरे के काम को हम लोग धरना पे बैठे, क्रेडिट लेने के लिए चंपारण के लोग को जलील किए कि यहाँ पे कोई एक आर्मी का जवान पिटा गया, सब लोग देखते रहे, जब कोई आगे नहीं आया न्याय दिलाने के लिए तो Manish Kashyap आगे आए, लगातार कई दिनों तक धरना देते रहे।
मतलब Manish Kashyap क्रेडिट लेते हैं, Manish Kashyap क्रेडिट लेते हैं।
ए भाई रिपोर्टिंग करने आए थे, धरना देने आए थे, तो ये झूठ नहीं था क्या? तो वो, वो क्रेडिट लेने के लिए मोतिहारी के लोग को जलील करते हैं, वीडियो वायरल करने के लिए महात्मा गांधी को गाली देते हैं, जो सबसे राम, जो मरते वक्त भी हे राम कहा हो, जो महात्मा गांधी जिनको महात्मा कहा जाता है, उस महात्मा के मौत पे जश्न मनाइए गया। तो वो तो कुछ भी करता है पॉपुलर होने के लिए कि मेरा वीडियो देखे लोग, कुछ करे लोग।
तो ये, वो अब उनको क्या कहिएगा अब?
अच्छा, आप अब चुनाव में भी ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि चुनाव में आने वाला है, तो इस पे क्या कहिएगा?
भाई हर व्यक्ति का चुनाव लड़ने का राइट है, लड़े।
तो आप सपोर्ट कीजिएगा कि नहीं कीजिएगा?
हम काहे सपोर्ट करेंगे इसे, हमारे विचारधारा ही नहीं मिलती है, काहे सपोर्ट करेंगे महात्मा गांधी? वो माफ़ी उफी मांगे, कहे कि हम गलती हो गया, लगेगा कि दो, दो साल चार साल पाँच साल दस साल बाद सुधार हो गया है और इससे बढ़िया कोई नेता नहीं है, तो हम उसका सपोर्ट करेंगे।
चलिए, बाकी मोतिहारी के समाज सेवी और Ranjit Giri थे, आ, अपनी बेबाकी से बात रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।